मॉर्निंग स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज मैं आपको लास्ट एक्सरसाइज कराने जा रहा हूँ simple equation chapter number four की। और क्लास एट्थ स्टूडेंट आज आपका जितना भी बेसिक्स है linear equation in one variable में, वो कंप्लीट हो जाएगा। सो, एक दो क्वेश्चन को छोड़ करके आपका लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल का आप दोबारा से एक्सरसाइज के थ्रू रिवीजन कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम होती है, आप मुझे मैसेज के थ्रू, कॉल के थ्रू कांटेक्ट करो, मैं आपको उस क्वेश्चन को बता दूँगा। Linear equation in one variable में जितना भी बेसिक था वो आपको इस चैप्टर के थ्रू क्लियर करा दिया मैंने। अब एक क्वेश्चन टू डिजिट वाला और कुछ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाले क्वेश्चन, वो मैं आपको एक अलग लेक्चर में बना करके बता दूँगा। बाकी सारा आपका उसमें क्लियर हो गया है। ठीक है, एक और डिनोमिनेशन वाला क्वेश्चन रुपीज़ का, ठीक है, जो 2.2 एक्सरसाइज में है। बस तीन या चार टाइप रहेंगे क्वेश्चन के जो मैं आपको एक लेक्चर में पूरा कंप्लीट करा दूँगा। अब आपको सिर्फ और सिर्फ चैप्टर नंबर टू का रिवीजन करना है, क्योंकि मैं दोबारा से इसका टेस्ट लूँगा और मुझे सेटिस्फाइड मार्क्स चाहिए इस बार। ठीक है, तो स्टूडेंट, class 7 स्टूडेंट, आपका ये लास्ट एक्सरसाइज है 4.4। मैंने जितने भी थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन थे उनको इसमें बताने की पूरी कोशिश करी है, और जो बाकी के बचे हुए क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चन आपको अपनी फेयर नोटबुक में करने हैं। और क्लास एट्थ स्टूडेंट आपको भी एक्सरसाइज में आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भेजूंगा, आपको भी इस एक्सरसाइज को रफ नोटबुक में करना है। ठीक है, सो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है set up equation and solve them to find the unknown numbers in the following cases. क्या करते आ रहे हैं अभी हम लोग चैप्टर नंबर फोर में स्टूडेंट्स, हम लोग पहले किसी स्टेटमेंट के थ्रू किसी इक्वेशन को फाइंड करते हैं, ठीक है, उसके बाद उसमें से जो अननोन नंबर हमने पहले लेट किया होता है उसको हम उसकी वैल्यू फाइंड करते हैं, जिसको हम उस इक्वेशन का सोल्यूशन बोलते हैं। तो वही उसी कड़ी में ये क्वेश्चन है। लिखा हुआ है, कुछ स्टेटमेंट दी होंगी आपको 4.4 के। फर्स्ट क्वेश्चन में लगभग सेवन टू एट स्टेटमेंट्स हैं जिनको आपको इक्वेशन में चेंज करके उनकी सोल्यूशन को फाइंड करना है। तो पहला क्वेश्चन है, at four to eight times a number you get sixty, ठीक है ना।
तो ऐड आ गया, that means दो नंबर ऐड हो रहे होंगे। अब वो दो नंबर कौन से हैं, फोर, एक तो नंबर फोर मिल गया, to eight times a number. अब किसी नंबर का एट टाइम्स, तो वो किसी नंबर को हमें क्या करना पड़ेगा, लेट करना पड़ेगा। तो let a number is x, so add four to eight times a number, that means eight multiply x eight times of a number और प्लस क्या हो जाएगा फोर, you get sixty. अब जब हम ये इतना करते हैं तो हमें क्या मिलता है, इक्वल टू सिक्सटी मिल जाता है। तो ये तो इक्वेशन हो गई। तो पहला अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा ये, तो वन मार्क्स आपका कंफर्म हो गया अगर आपने इतना कर दिया, eight x plus four is equals to sixty. उसके बाद नेक्स्ट वन मार्क के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा और इसमें वेरिएबल की वैल्यू मीन्स एक्स की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी और जिसे हम सोल्यूशन बोलेंगे इसका। सो, मैंने आपको तरीका बताया ही है, आपको लेफ्ट हैंड साइड में चेक करना है कि वेरिएबल के साथ कौन सा एक्स्ट्रा टर्म है। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा टर्म फोर है, इसको हमें हटाना है, तो फोर यहाँ पर प्लस का है, माइनस का अगर फोर आ जाए एल एच एस में तो ये फोर हट जाएगा। तो दोनों साइड हम क्या कर देते हैं, अगर एल एच एस में फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें आर एच एस में भी फोर को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो eight x plus four minus four is equals to sixty minus four, तो फोर फोर कैंसिल हो गया एल एच एस में, रिमेनिंग बचा, रिमेनिंग आया एट एक्स और आर एच एस में सिक्स फिफ्टी सिक्स, ठीक है ना। अब एक्स के साथ क्या है जुड़ा हुआ है, यहाँ पर एक्स के साथ एट जुड़ा हुआ है, लगा हुआ है, मल्टीप्लाइड है। तो अगर हम एट डिवाइड में ले आए तो ये एट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर फिर हमें दोबारा से यहाँ पर एट नेक्स्ट स्टेप में एट को डिवाइड करना पड़ेगा दोनों ही साइड में। तो eight x upon eight is equals to fifty six upon eight, eight eight cancel हो गया, then fifty six upon eight वहाँ पर आ जाएगा सेवन। तो एक्स इक्वल टू सेवन इसकी वैल्यू है, इसका आंसर है, ठीक है। सो I hope कि सबको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले इक्वेशन बनानी है, फिर इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। इसके बाद इसका एक लास्ट पार्ट है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फर्स्ट का ही last part, G part. Anwar, Anwar है कोई, थिंक्स ऑफ अ नंबर, एक नंबर को सोचता है। अनवर की जगह आप उस नंबर को सोच लीजिए। Let a number is x, if he takes away seven, takes away मतलब सेवन को निकालना बाहर, from five upon two of the number, from five upon two of the number, तो फाइव अपॉन टू ऑफ मतलब मल्टीप्लाई अ नंबर, नंबर तो आपने सोचा था पहले, जो अनवर ने सोचा वही आपने सोचा एक्स। तो let the number Anwar thinks x is a number. जब अनवर ने एक्स लेट किया तो उस नंबर का कितने टाइम्स बोल रहा है, five upon two times. That means five upon two multiply x और take away seven from it. Take away seven means इसमें से सात निकाल दिया, उसने सात को क्या कर दिया, हटा दिया। हटा देने का मतलब क्या होता है, सब्ट्रैक्ट करना। तो five point two x minus का सेवन, समझ में आ गई इतनी लाइन। उसके बाद लिखा है the result is eleven upon two. जितना जब इतना किया तो इक्वल के आगे, मतलब इक्वल के राइट हैंड साइड में क्या रिजल्ट मिला, अलेवन अपॉन टू। तो इक्वेशन आपको मिल गई five upon two x minus seven equal to eleven upon two. One marks आपका कंफर्म हो गया, ठीक है ना। उसके बाद अब आपको करना है इसको सॉल्व। तो इसको सॉल्व करने का आपका क्या तरीका है, मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि देखो कि x के साथ या वेरिएबल के साथ कोई टर्म ऐड या सब्ट्रैक्ट तो नहीं है। अगर ऐड या सब्ट्रैक्ट है तो आप उसको हटाने के लिए उसमें उसी नंबर को ऐड या सब्ट्रैक्ट करोगे ताकि वो हट जाए। और अगर एल एच एस में करोगे तो आर एच एस में भी करना पड़ेगा, या फिर आर एच एस में करोगे तो एल एच एस में भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एल एच एस में हम सेवन को ऐड करेंगे ताकि सेवन हट जाए, तो सेवन को ऐड करेंगे हम बोथ साइड, तो हो जाएगा five upon two x minus seven plus seven is equals to eleven upon two plus seven. Seven seven left hand side में कैंसिल हो गया, तो five upon two x is equals to eleven plus fourteen upon में टू, तो five upon two x is equals to twenty five upon में टू हो गया। अब देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर इक्वल के left hand side right hand side में डिनोमिनेटर सेम है या डिनोमिनेटर रिड्यूसेबल है तो वो रिड्यूस हो जाएंगे, या फिर न्यूमरेटर रिड्यूसेबल है वो रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर डिनोमिनेटर देखिए सेम है, तो डिनोमिनेटर सेम है तो टू टू कैंसिल हो गया। अब टू कैंसिल हो गया तो बचा कितना, five x is equals to twenty five. अब एक्स के साथ फाइव लगा हुआ है, उसको हटाना है तो डिवाइड में हमें फाइव लाना पड़ेगा, तो five x divide five in both side, तो five x upon five is equals to twenty five upon five, x is equals to हो गया कितना, फाइव। समझ में आ गया होगा। X is equals to five is a number, ये क्या हो गया, एक नंबर हो गया जो कि अनवर ने थिंक किया था। समझ में आ गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। ये क्वेश्चन इसका अगला पार्ट है।
फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। फर्स्ट में जितने भी पार्ट थे उसमें से फर्स्ट और लास्ट मैंने आपको बताया जो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, बाकी सारे इजी थे और आप इजीली कर भी लोगे। उसके बाद सॉल्व द फॉलोइंग सेकेंड है। सॉल्व द फॉलोइंग में डी पार्ट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसको मैं आपको बता देता हूँ। Sachin scored twice as many runs as Rahul. Sachin ने ट्वाइस स्कोर किया। सचिन जो तेंदुलकर हैं उन्होंने ट्वाइस मीन्स टू टाइम्स, दो गुना स्कोर किया किससे, जितना राहुल द्रविड़ ने किया था, ठीक है ना। सचिन ने जो स्कोर किया वो टू टाइम्स स्कोर किया। वन मिनट, हाँ हाँ दे दिया खाना भैया, क्लास ले रहे हैं, डिस्टर्ब मत करा करो। सो स्टूडेंट, लिखा हुआ है Sachin score twice as many runs as Rahul. Sachin Tendulkar ने दो गुना स्कोर किया, ठीक है ना, और कितना स्कोर किया, जितना राहुल ने किया था उसका दो गुना स्कोर किया। राहुल द्रविड़ जानते होंगे सब लोग, ठीक है। अब together their runs fell two short of a double century. अब जब दोनों ने, मतलब अगर स्कोर कार्ड एक देखा जाए तो दोनों ने जो मिलकर स्कोर किया वो कितना किया, वो किया डबल सेंचुरी से कितना, फेल टू सॉल्ट, दो कम, ठीक है ना। दैट मीन्स सचिन तेंदुलकर और राहुल द्रविड़ थे, वो खेल रहे थे और सचिन तेंदुलकर ने दो गुना स्कोर किया राहुल द्रविड़ के स्कोर से, और उन दोनों ने मिलाकर जो स्कोर किया वो डबल सेंचुरी से दो कम किया, मीन्स 200 से दो कम किया, ठीक है ना। तो यहाँ पर सचिन तेंदुलकर के स्कोर किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, राहुल द्रविड़ के ऊपर। तो राहुल द्रविड़ का अगर स्कोर मालूम पड़ जाए तो सचिन का भी मालूम पड़ जाएगा। तो लेट कर लेते हैं, let Rahul scored x runs, तो सचिन स्कोर्ड कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा कि नहीं। अब दोनों को मिला करके कितना स्कोर हो रहा है, two hundred minus two, that means one eighty, A, one ninety eight हो रहा है कि नहीं। That means two x plus x is equals to one ninety eight हो गया। आपके सामने इक्वेशन देख रहे हो, together run is equals to x plus two x, two short of double century that means two hundred minus two, तो एक्स प्लस टुगेदर स्कोर कितना हो गया, x plus two x is equals to two hundred minus two, तो थ्री एक्स। अब एक्स और टू एक्स, मैंने आपको जब एल्जेब्रा पढ़ाई थी तो मैंने आपको बताया था लाइक टर्म और लाइक टर्म्स, तो क्लास सिक्स में, तो एक्स और टू एक्स दोनों ही लाइक टर्म है, सेम वेरिएबल वाले टर्म है, ये आपस में ऐड हो जाएंगे। थ्री एक्स इज इक्वल्स टू हो जाएगा वन नाइन्टी एट। अब थ्री यहाँ पर एक्स के साथ जुड़ा हुआ है, हटाना है हमें, तो थ्री को लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो three x upon three is equals to one ninety eight upon three, that means three three cancel, तो x is equals to sixty six. तो राहुल द्रविड़ ने कितना स्कोर किया, सिक्सटी सिक्स। तो सचिन तेंदुलकर कितना करेंगे, राहुल द्रविड़ का double, that means two multiply sixty six is equals to one hundred thirty two runs. I hope कि सबको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं स्टूडेंट्स। ये क्वेश्चन है थर्ड का थर्ड पार्ट, ठीक है ना, थर्ड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। माया, मधुरा एंड, देखिए अब इसमें आपका थोड़ा सा थर्ड चैप्टर का आएगा, कुछ चीज़ आपके सामने स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा एक फॉर्मूला थर्ड चैप्टर का। तो मैंने आपको बताया all the chapter are inter related to each other, ठीक है ना, वो एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। तो कभी ना कभी आपको फर्स्ट चैप्टर की, फर्स्ट चैप्टर की तो सारी चीज़ें आपको हर समय मिल रही हैं, इंटीजर हमेशा सॉल्व करने को मिलेंगे, ठीक है, सिंपल इक्वेशन आपको हमेशा सॉल्व करने को मिलेगी, सेकंड चैप्टर फ्रैक्शन हमेशा सॉल्व करने को मिलेंगे। और अब ये देखिए क्या आ गया, Maya, Madhura and Mohsina are friends studying in the in the same class. In a class test in geography Maya got 16 out of 25. Maya ने 16 मार्क्स पाए, 16 मार्क्स पाए 25 में। मधुरा गॉट 20 मार्क्स 25 में। Their average score was 19, इनका जो एवरेज स्कोर था 19 था। How much did Mohsina score, Mohsina ने कितना स्कोर किया? तो स्टूडेंट मैंने आपको थर्ड चैप्टर में एवरेज का फॉर्मूला बताया था, क्या होता है, that sum of all observation upon में टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। जो भी आपको डेटा दिया हुआ है उसका सम कर दो और अपॉन में उसके काउंट को लिख दो, तो ये हो जाएगा एवरेज निकल के आ जाएगा, आ जाएगा। तो यहाँ पर कितनी फ्रेंड है, थ्री, तो काउंट कितना हो गया, थ्री काउंट हो गया। उसके बाद एवरेज आपको कितना दिया हुआ है, देयर एवरेज स्कोर इज 19, तो जहाँ पर एवरेज फॉर्मूले में लिखा हुआ है वहाँ पर 19 हो जाएगा, ठीक है। और सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, तो ऑब्जर्वेशन हम किस चीज़ की कर रहे हैं, इनके स्कोर्स की। तो सबसे पहले किसका स्कोर है, माया का 16, मधुरा का कितना है 20, और मोहसिना का हमें निकालना है, ठीक है। तो लेट कर लेते हैं मोहसिना स्कोर एक्स, ठीक है। तो ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि लेफ्ट हैंड साइड पे जहाँ एवरेज था वहाँ 19 मैंने रख दिया, क्योंकि 19 ही एवरेज की वैल्यू थी। और इक्वल, जहाँ पर मोहसिना का स्कोर था वहाँ मैंने एक्स रख दिया, जहाँ पर मोना का था, माया का था वहाँ पर मैंने 16 रख दिया, और जहाँ पर मधुरा का था वहाँ मैंने 20 रख दिया, और अपॉन में क्या कर दिया, total number of observation. Total number of observation कितनी थी, 3। अब we can write this as, हम इसको left hand right, right hand side को मूव कर सकते हैं, दोनों को एक अलग अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में रख लिया और लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड, ताकि आपका पहले वाला टाइप ही आ जाए। उसके बाद आप जो कांस्टेंट है, जो नंबर है, आप उनको ऐड कर दो। तो यहाँ पर कांस्टेंट लेफ्ट हैंड साइड में कौन कौन से दिख रहे हैं, 16 और 20। तो x प्लस 36 अपॉन में 3 इज इक्वल्स टू 19। अब स्टूडेंट्स x प्लस 36 अपॉन में 3, सबसे पहले मुझे क्या हटाना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में, अपॉन में 3 को हटाना पड़ेगा कि नहीं। तो अगर अपॉन में जो 3 है वो हटने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 3 का। तो हम 3 को मल्टीप्लाई कर देंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो हमें राइट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा। तो 3 मल्टीप्लाई जब करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में तो 3 3 लेफ्ट हैंड साइड में कैंसिल हो जाएगा और राइट हैंड साइड में 19 थ्री ज़ा 57 हो जाएगा, ठीक है। अब इक्वेशन बन गई, इक्वेशन यहाँ पॉइंटर मैंने रखा हुआ है, देखिए x plus thirty six is equals to fifty seven. तो x plus thirty six is equals to fifty seven, that means अब थर्टी सिक्स एक्स के साथ जुड़ा हुआ है, एडेड है, तो यहाँ पर अगर 36 को हम सब्ट्रैक्ट कर दें लेफ्ट हैंड साइड में तो ये वेरिएबल सिंगल बच जाएगा, हो जाएगा। तो अब आप लिखोगे subtract 36 in both side, so x plus 36 minus 36 is equals to 57 minus 36, 36 36 cancel हो गया लेफ्ट हैंड साइड में, और 57 माइनस 36 हो गया कितना, 21। तो मोहसिना ने कितना स्कोर किया, 21 स्कोर किया। सबको क्लियर हो गया होगा आई थिंक, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं। और रेगुलरली वीडियो देखना है, मैंने सब लोगों से, आप लोगों से इंटरेक्ट किया। You are not watching regular video, okay, if you are not watching regular videos, आप कैसे अंडरस्टैंड करोगे, कैसे आपके फुल मार्क्स आएंगे, कैसे आप चीज़ों को समझोगे, ठीक है। So watch full video and watch regular video, okay. So next question आते हैं, ये थर्ड का फोर्थ पार्ट है स्टूडेंट्स। थर्ड का फोर्थ पार्ट में लिखा हुआ है people of Sundargram planted a total of 102 trees in the village garden. आज प्राइम मिनिस्टर जी ने अपील की है सभी लोगों से कि 5 जून जो पर्यावरण दिवस हमारा आ रहा है उसमें सभी लोगों को प्लांटेशन करना है, एक एक पौधा लगाना है अपने घरों में। तो उसी कड़ी में ये क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो सुंदर ग्राम के लोग हैं वो उन्होंने जो प्लांटेशन किया वो 102 ट्रीज का किया अपने गांव के गार्डन में, ठीक है ना। Some of the trees were fruit trees. अब उनमें से कुछ ट्री जो थे वो क्या थे, फ्रूट ट्री थे, ठीक है ना। फ्रूट मीन्स जो फल देने वाले ट्री होते हैं वो थे। The member of non fruit, the number of non fruit trees were two more than three times the number of fruit trees. अब जो number of non fruit trees हैं उनका जो काउंट है वो किसके काउंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है, फ्रूट ट्रीज के काउंट पे, ठीक है ना। तो यहाँ पर लेट कर लेते हैं the number of fruit trees is x. तो अब नॉन फ्रूट ट्रीज का काउंट कितना हो जाएगा मुझे बताओ। The number of non fruit trees, ये वाली लाइन आपको दोबारा से पढ़नी पड़ेगी। Two more than three times the number of three times the number of fruit trees. तो three times that means three multiply of का मतलब क्या हो गया, मल्टीप्लाई और नॉन फ्रूट ट्रीज। तो फ्रूट ट्रीज हमने कितने माने, एक्स, तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स ये हो गया। अब टू मोर देन भी लिखा हुआ है, ठीक है ना। The number of non fruit trees were two more than, that means दो ज़्यादा भी हैं, थ्री टाइम्स फ्रूट ट्रीज का और दो और ज़्यादा, that means three x plus में टू। तो जो काउंट हो गया नॉन फ्रूट ट्रीज का वो हो गया थ्री एक्स प्लस टू, ठीक है, समझ में आ गया। और जो फ्रूट ट्रीज है उनका कितना काउंट है, एक्स हमने लेट किया है ऊपर। और टोटल नंबर ऑफ ट्रीज कितने प्लांटेड किए हैं, 102। तो मुझे एक चीज़ बताओ, नॉन फ्रूट ट्रीज और फ्रूट ट्रीज को अगर हम ऐड कर दें तो हमें क्या मिलेगा, 102 ही तो मिलेगा। तो यहाँ पर इक्वेशन हम बना सकते हैं, the total number of trees is equals to 102। So इसमें आ जाएंगे नॉन फ्रूट ट्रीज और फ्रूट ट्रीज भी, और दोनों को काउंट हम अगर हम ऐड कर दें तो वो इक्वल हो जाएगा 102 के। देखिए यहाँ पर काउंट हमने दोनों ऐड कर दिया है, x plus three x plus two is equals to one hundred two. अब वही फिर चीज़ आ गई है लाइक टर्म्स, तो यहाँ पर एक्स और थ्री एक्स लाइक टर्म है, तो four x plus two is equals to one hundred two. अब फोर एक्स के साथ टू एक जुड़ा हुआ है रास्ते का कांटा, इसको हमें हटाना है। इसको हटाने के लिए हमें टू को सब्ट्रैक्ट करने का लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में टू को भी सब्ट्रैक्ट करने का है हमको। तो यहाँ पर Four x plus two minus two is equals to one hundred two minus two, two two cancel हो गया लेफ्ट हैंड साइड में, तो four x is equals to one hundred बचा। अब एक्स के साथ फिर दोबारा से फोर आ गया, रास्ते का काटा, तो इसको हमें हटाने के लिए फोर से डिवाइड करना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में, क्योंकि अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में करेंगे तो राइट हैंड साइड में भी करना ही पड़ेगा इक्वेशन को बैलेंस रखने के लिए। तो four x is equals to hundred, four x upon four is equals to hundred upon four, four four cancel हो गया लेफ्ट हैंड साइड में, एक्स इज इक्वल्स टू आया, और राइट हैंड साइड में hundred upon four that means twenty five आया, तो एक्स इज इक्वल्स टू कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। तो नंबर ऑफ फ्रूट ट्रीज कितने हो गए twenty five, non fruit trees कितने हो जाएंगे remaining one hundred two minus twenty five. हमें नंबर ऑफ फ्रूट ट्रीज ही पूछ रहा था, what was the number of fruit trees planted twenty five. और नॉन फ्रूट ट्रीज अगर आपको निकालने हैं तो वन हंड्रेड माइनस में ट्वेंटी फाइव कर दो, जितना आएगा वो नॉन फ्रूट ट्रीज हो जाएंगे। अब स्टूडेंट्स लास्ट क्वेश्चन है, ये एक पहेली है, इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। सो इस पहेली को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा माइंड लगाना पड़ेगा, लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। स्टार्ट करते हैं। I am a number, I am a number, मैं एक नंबर हूँ, वो कह रहा है, नंबर खुद ही बता रहा है अपने आप को, मैं एक नंबर हूँ। टेल माई आइडेंटिटी, मेरी पहचान बताओ। Take me seven times over, मेरा सात गुना ले लो, मेरा सात गुना आप ले लो। एंड ऐड फिफ्टी, और फिर मेरे में क्या ऐड कर दो, फिफ्टी ऐड कर दो। To reach a triple century. मैं एक नंबर है, वो कह रहा है एक नंबर है, ठीक है, और मेरा सेवन टाइम्स ले लो, और मुझ में ही जो सेवन टाइम्स आया है फिर उसमें फिफ्टी को ऐड कर दो, पचास को ऐड कर दो, किसके लिए, पचास को ऐड कर दो, और फिर मैं ट्रिपल सेंचुरी पहुंचने वाला हूँगा। ट्रिपल सेंचुरी मतलब थ्री हंड्रेड। किसने बनाया है थ्री हंड्रेड ट्रिपल सेंचुरी? बहुत सारे हमारे खिलाड़ी हैं, उन्होंने बनाई है ट्रिपल सेंचुरी। वीरेंद्र सहवाग हो गए, लक्ष्मण हो गए, ठीक है, और बाहर के भी बहुत सारे खिलाड़ियों ने बनाया है। सो ट्रिपल सेंचुरी रीच करने के लिए इसको अभी भी लिखा हुआ है you still need forty, अभी भी उस नंबर को फोर्टी की नीड है। मतलब सेवन टाइम्स ले लिया उस नंबर का और फिफ्टी ऐड भी कर दिया, फिर भी ट्रिपल सेंचुरी तक पहुँचने के लिए, मीन्स आंसर ट्रिपल सेंचुरी पाने के लिए अभी भी उसको कितने की नीड है, 40 की नीड है, है कि नहीं? तो दैट मीन्स स्टूडेंट्स यहाँ पर इक्वेशन क्या बनेगी, सबसे पहले लेट करेंगे कि वो नंबर उसकी आइडेंटिटी एक्स है, ठीक है ना। अब आइडेंटिटी एक्स लेट कर ली तो 7 times a number, that means 7 multiply x, add 50, that means seven x plus fifty, ठीक है, टू रीच ट्रिपल सेंचुरी। तो सेवन एक्स प्लस फिफ्टी को आप तुरंत इसको इक्वल कर दो 300 के, लेकिन आप नेक्स्ट लाइन में देखते हो स्टिल नीड 40, तो मतलब ये जो सेवन एक्स प्लस फिफ्टी है ये 300 के इक्वल नहीं है, अभी भी इसको कितनी ज़रूरत है, इसको 40 की नीड है, स्टिल नीड 40। दैट मीन्स इस काउंट में सेवन एक्स प्लस फिफ्टी में कितना कम है, अभी 40 कम है, तो हम इसको क्या कर देंगे, माइनस का 40, तो सेवन एक्स प्लस ए माइनस का नहीं प्लस का 40 कर देंगे, क्योंकि अभी इस काउंट में कितना है 260 ही हो रहा है, और 260 में जब 40 ऐड करेंगे तभी तो वो 300 ट्रिपल सेंचुरी होगा। That means seven x plus fifty plus forty is equals to हो जाएगा 300। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हो, कांस्टेंट कांस्टेंट को ऐड कर दो लेफ्ट हैंड साइड में, कौन कौन से कांस्टेंट है दिख रहे होंगे आपको, 50 और 40, तो seven x plus ninety is equals to three hundred. अब 90 को हटाना है, 90 ये सब सम यहाँ पर हो रहा है तो उसको सब्ट्रैक्ट कर दो लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा। तो seven x plus ninety minus ninety is equals to three hundred minus ninety, तो नाइन्टी नाइन्टी कैंसिल हो गया लेफ्ट हैंड साइड में, और राइट हैंड साइड में 210 बच गया। तो seven x is equals to hundred ten. अब 7 यहाँ पर मल्टीप्लाई है तो हमें डिवाइड में लाना पड़ेगा 7, तो 7 7 कैंसिल हो गया डिवाइड में जाकर के, और राइट हैंड साइड में 210 अपॉन में 7 आ गया, तो वहाँ पर 30 बच गया रिड्यूस करने पर, तो x is equals to कितना आ गया 30। तो वो नंबर हमने पहचान लिया कौन सा है, 30 ही वो नंबर है जो ऐसा करने पर आता है, ठीक है ना। सो स्टूडेंट ये रहा आपका 4.4 एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट, और बाकी के क्वेश्चन आपको करने हैं। बाकी के क्वेश्चन क्या पूरी एक्सरसाइज 4.4 आपको कंप्लीट करनी है। आ, फेयर नोटबुक में पूरा वीडियो वॉच करना, कोई प्रॉब्लम होती कॉल मैसेज के थ्रू कॉन्टेक्ट कर सकते हो। क्लास एट्थ आपको भी एक्सरसाइज रफ नोटबुक में करनी है। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में क्लास एट्थ को मैं सेपरेट कर दूंगा और सेपरेट मैं आपको एक वीडियो बना करके जो जितने भी क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड हैं, 2 डिजिट वाले, डिनोमिनेशन के, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के, वो मैं सारे आपको एक्सप्लेन करूंगा। और क्लास सेवन्थ आपका शेड्यूल मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। So thank you so much for watching this video. Have a nice day.